दोस्तों आप सभी के एक बार फिर से लॉंग टॉम शेस ल्ट्यास में स्वागत है फानेशल फ्रीडम पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए दरसल फानेशल फ्रीडम का ताथ पर ये है कि बहुत सारे लोग दबाओ में प्रेशर में कुंठा में काम करते जाते हैं काम करते जाते हैं और उनकी मेहनत के हिसाब से उनको मेहनताना नहीं मिलता पारिश्रमिक नहीं मिलता और वो कुंठा ग्रसित हो जाते हैं उनको कभी कभी लगता है क्या हम जीवन में कभी एक बड़ी अमांट बना पाएंगे वो सेलरीक परसन होते हैं बहुत सारे उनके खर्चे होते हैं तो आज हम उसी पर चर्चा करेंगे कि सबसे पहले एक आम भारती अगर एक करूर रुपे बना ले तो देखी एक करूर एक सफीशन धनराशी है जिसके माध्यम से आप इतना तो कर पाएंगे कि महीने को आपको आ पाएं या ना करें तो भी आपको पैसे के कलत नहीं रहेगी तो आज उसी पर हम चर्चा करने वाले हैं कि एक क्रोड किस प्रकार से बनाएंगे ऐसे कौन से स्टॉक्स हो सकते हैं कितना पीरियड लग सकता है किस हिसाब से हमारा स्टॉक पोर्टफोलियो ग्रो होना बजाए किसी संदेह के ये सोच कर कि अभी जो भाव हैं जिस भाव में शेयर्स मिल रहे हैं फंडमेंटली अच्छी कमपनियों के बारे मैं बात कर रहा हूं शायद आगे के कुछ वर्षों में बड़े प्राइस के हो जाएंगे साथी जो एक सिस्टम के तहत प्रतिमाह उनके लिए जितनी लंबी अवरी तक उनके चहेते शेयर्स निचले भाव पर मिल रहे होंगे उतना ही अच्छा है निवेश के लिए आपको जो भी खर्चे पानी के बाद बचत कर पाएं उसे मैक्समम इन्वेस्ट करें शेयर मार्केट इसलिए भी आकर शेयर्क है क्योंक भी हुई धनराशी है शेयर्स हैं उनको आप बेच करके लिकुडेट करके जल्दी पैसा मिल जाता है बजाय अगर आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमन्स के साबसे अगर आपने निवेश किया हुआ है तो वहाँ पे आपको बाहर ढूनना पड़ेगा फिर बहुत सारे पैसा मिलता है अब जैसे कि माल लीजिए कि 20,000 रुपए प्रतिमाह आप बचत से जो है निवेश कर रहे हैं आपका पैसा 25% सालाना के इसाब से ग्रो हो रहा है दस सालों तक यदि आपने किया तो आपको जो है एक कोड़ रुपए की धनराशी बन जाती यानि कि आपने न निकाल के 15,000 महीने सेविंग कर पा रहा है और वो निवेश कर रहा है तो यहां पे 20% माल लीजिए कि आपको रिटन प्राप्त हो रहा है थोड़ा सा वर्ष बढ़ा दीजिए यहां पे 13 वर्ष कर देते हैं तो जाके आपको एक कोड़ से ज्यादा की धनराशी यहां पे ब आपको इस दस वर्षों में अधिक हार्डवर करना है आप जिस भी फिल्ड में हैं जो भी आपके स्किल है मेहनत बढ़ा दीजिए बस चुपचाप बिना किसी को बताए उस लक्ष को पाने में लगे रहिए ना कि बार-बार अपना आप डेमेट अकाउंट खोल के अपने portfolio को चिक करें कि कितनी value की है कितनी value की नहीं है समय समय पर जरूर आप जो है रिवीव ख़े करते रहें अपने portfolio के कैवंसे STOX या किस company में क्या चल रहा है कुछ साल hardware कर दीजिए जीवन भर आराम कीजिए कुछ साल आराम कीजिए और जीवन बर हार्ड वर्क करना है यह आप समझ लीजिए यह लाइन आप लिख लीजिए कैसे भी करके आपको परिश्रम करके पैसे निवेश ही करने है अपनी बचत करके माली जी एस आई पी मोल पे आप कर रहे हैं जो भी मंतली का 20,000, 15,000 तो उनको किस प्रकार के सेक्टर में आपको निवेश करना है जैसे FMCG हो गया यह एवर ग्रीन सेक्टर है हमेशा चलता रहेगा क्योंकि काफी प्रोड़क्स से दिमान रहती है लोग खाते पीते हैं जो भी FMCG के प्रोड़क्स होते हैं IT सेक्टर चलता रहेगा क्योंकि IT ही पूरी इंडस्ट्री को आप देखें किसी भी उद्योग में तो वहां टेक्नोलोजी का एक बहुत बड़ा स्थान हो गया है बहुत सारे सॉफ्टर इंजिनियर्स डेटा अनलेटिक्स इन सब चीजों से जो ही इंडस्ट्री फल फूल रही है तो यह सेक्टर भी भविश्व में चलने वाला है रही बात केमिकल की केमिकल भली अभी तूटा पड़ा हुआ है जैसे कि हमने शुरू में कहा कि इसी एक अपॉस्ट्नूटी के रूप में देखें आप कि हमें लंबे समय तक SIP करने के लिए सस्ते भाव पे आपको की गाड़ी इस्तेमाल करते हैं हर जगह केमिकल का ही प्रकार होता है चाहे आप पेत्र भी इस्तेमाल कर रहे हैं परफ्यूम वगएरा तो भी केमिकल है कुछ खापी रहे हैं तो भी वहाँ केमिकल है ब्रेट बिस्कृट चाहे जो भी कलर्स यह सारा केमिकल से ही है तो फ्रीज यह सबके जो मनुफैक्शरर हैं वो भी अच्छे खासे चलते रहेंगे क्योंकि एक समय के बाद मुबाइल हो चाहे लैपटॉप हो चाहे टीवी हो खराबी हो जाते हैं लोगों को लेना उनकी जरूरत है तो यह सेक्टर भी चलता रहेगा जो आटो इंसलरी यानि आ जोन लेके ही लोगों काम चलता है तो नॉन बैंकिंग फरेंस कंपनी जो है अच्छा काम करेंगी अब यहां पर जो हमने दिखा रखा है कि एज कैटेगरी है जो समालेजिए आपकी आईव तीस से चालिस साल है तो आपको किस प्रकार से अपने पोर्टफोलियो का पर जाए तो आप स्मॉल कैप में पचीस परसंट रखें एक्स्पोजर और मिट कैप की कंपनियों में 50 परसंट और लाज कैप की कंपनियों में 25 परसंट इसी तरीके से जिनकी आईव पचास से साथ वर्ष है तो यहां पर इनको रिस्क कम लेना है तो हमने यहां पर मूच में मूचल फं डाल दियां जेस्मॉल कैप आपको जो भी पसंदीदा हूँ मुचल फंस में आप निवेश कर सकते हैं 25 परसंट अपने जो है फंड का और जो मिट कैप की कंपणियों है unfacia कहीं तो 25 परसंट जो आउफको एक्सपोज़र रखना है 50% के आसपास ताके रिस् रहा है टेलिकॉम का भी इनका अच्छा खासा फलफूल रहा है और रिफाइनी का पिट्रो केमिकल्स का जो भी कारोबार है वो भी अच्छा खासा चल रहा है तो इस तरीके सिए कंपनी में भी SIP वगएरा करते रहें लॉंग टम के लिए बढ़िया कंपनी है इसके बाद आ के असारफ है दीपक मिड रेंज में आ जाती है जुबलेंट एक स्मॉल के आ जाती है जुबलेंट इंग्रेविय इनका एक्सपंशन वगएरा भी अच्छा खासा चल रहा है इसी तरीके से अगर आप FMCG में देखेंगे तो मैरिको हो गई ब्रिटानिया हो गई टाठा इस तरीके से अगर आप देखेंगे अनियक प्रकार की डेवसिफिकेशन है ब्रोकिंग इंडस्टी में भी है और भी देटे हैं लोग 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 अगेंस चेर्स भी देते हैं एडवायी सर्विसेज भी है तो बहुत तरीके की बियसने के तो ये यह भी अच्छी खासी चलती रहेगी छोटी साइसी कमपणी है आवाज फणेंस भी यह चोटी साइसी कमपणी है हाउसिंग फणेंस और छोटे मोटे लोन्स आ जाते हैं मिंदा इंडूस्ट्री आटो इंसलरी से कमपणी तो यह भी बड़हा कमपणी है Sona BMW ये भी Newly Listed Company है और Hersha Engineers ये भी Newly Listed Company है इसके बाद आयते हैं जिसे Dixon Technology हो गई आप देखेंगे कि बढ़ा Electronic Manufacturer है चाहे आप टीवी से लेके सब कुछ बनाती है अंबर इंटरप्राइस अगर देखें मेनली जो है Air Conditioners में है लेकिन Air Condition आप देखें भारत वर्ष में कितनी दिमांड होने वाली है आने वाले समय में जैसे विद्युत की ख्रमता बढ़ती जाएगी वैसे मुझे लगता हर एक इंसान चाहता है कि हमारे घर में हमारे ओफिस में जो है एसी लगा हो तो ये कंपनी भविश में काफी अच्छा खासा फल फूल सकती एक लंबा समय लग सकते हैं अब माली जी इस तरीके से आप निवेश करते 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 आपने बना लिया एक करोड़ रुपए जैसा कि हमने शुरूम बताया उन एक करोड़ को आपने जो है सिस्टेमाटिक विड्रॉल प्लान में आपने निवेश कर दिया किसी भी अच्छी एमसी में आप ने डाल दिया एक करोड़ रुपए अब आप पचास हजार प्रतिमा जो है पे आउट भी ले रहे हैं कि भाईया मुझे पचास हजार महीने जो है खर्चे पाने के लिए चोहिए मैंने एक करोड़ रुपए आपको दे दिये हैं 15% से माली जी आपका पैसा ग्रो हो रहा है mutual fund industry आपका पैसा बना रहे हैं तो 15 वर्ष के लिए अगर माली जी रखते हैं तो यहां पे आपको 5 कोड़ से ज्यादा की value भी हो रही है साथ में हर महीने आपको 50,000 की जो है amount भी एक salary या pension के रूपे मिल रही है इस तरीके से माली जी की एक करोड़ रुपए रखते हैं और 50,000 पर मन्त लेते हैं अब माली जी 12% mutual fund आपको बना रहा है आपका पैसा 15 सालों के लिए तो भी आपका पैसा capital gain आपको जो है तीन क्रोर से ज्यादा का मिल रहा है और salary भी आपको एक तरीके से pension कह सकते हैं 50,000 मिल रहा है ध्यान दिजी कि जब SWP करें तो उस समय आप जो capital gain मिल रहा है capital appreciation हो रहा है उसी से payout लें ना कि जो है आप unit base बेच कि जो वो company दे fixed वाला ऐसा मत रखें तो इस तरीके से आप flexibility ज़रूर रखें साथी यह तो रहा है SWP इस तरीकी कि बहुत सारे और भी चीजें है अगर आप fixed deposit पे भी लगा देंगे पैसा तो भी आपको जो है पास एक कोड़ हो जाते हैं तो आप किसी property भी निवेश कर सकते हैं जो कि commercial property हो ऐसी property कोई दुकान हो कोई shop हो जहां से आपको तुरंद पैसे की आमत शुरू हो जाए हर महीने एक rental के रूप में प्राप्त होता रहे इस तरीके से आप कहीं भी कुछ ऐसा आप सूचिए business करन ना तोटने दें जब भी आपके पास पैसे आमें आपके दिमाग में जो भी business फलफूल रहा हो जो भी अभी आप कर रहे हैं उसको छोड़ के आप अपने हिसाब से सोतंत्र हो के कुछ भी कर सकते हैं इस तरीके बहुत सारी चीज़ें चलने वाली हैं भविश में आने वाल तो भी पचाजार डेली की इंकम हो रही है तो business करने के लिए कुछ भी ideas हो सकते यानि कि पैसे को आप ऐसी जगा में ताकि आपको वहां से एक passive income के रूप में मिलती रहे और आपकी life set हो जाए फिर उस पैसे से आप पैसे बनाते रहें तो पैसे से पैसे बनाने के लिए आप भखो भी समझ गये हैं जो भी मैं कहना चाहता था ऐसा exact हो ये तो मैं नहीं कह रहा तो कि आपको अपने हिसाब से research मेहनत करने पड़ेगी जो भी stocks जो भी sectors हैं मैंने सिर्फ एक रास्ता बताया कि देखी इस रास्ते से आप चलेंगे तो हो सकता है कि थोड़ा कठिन ज देखे चलता ने वह चमतकार तो इश्वरी कर सकता है लेकिन मार्केट में अगर आप श्रद्धा पूर्वक निवेश करते जाएंगे तो इस तरीके से जोड़ जोड़ की पैसा क्रोल रुपए तो बना ही लेंगे जैसा कि आपने देखा कि अगर आप 20,000 रुपए महीने सेव करके आप जोड़ते जा रहे हैं तो भी वह करीब करीब 10 साल में 24,000,000 के आसपास हो गया अब क्या इस 24,000,000 को जो है आप इस हिसाब से ग्रो नहीं कर सकते क्यों नहीं ग्रो कर सकते आप अच्छे स्टॉक्स में वेश कीजिए जरूर आपका पैसा बढ़ेगा हो सकता वीडियो रहा दोस्तों आशा है कि आपको पसंद आया होगा तो इस तरीके से आप फनेंशल फीडम को प्राप्त कर सकते हैं कोई आपके वीचार हों सुझाओं तो जरूर आप को में बॉक्स में रखिए गा थैंक यू फॉर वाचिंग से वीडियो फ्रेंड्स और हाँ अ